सब्सक्राइब कीजिए एस फ्रेशन डिजैनर यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बैल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे फटी एडियो को सही करने के लिए आज मैं आपको एक घरे लूप चार बता रही हूँ जिसको आप असानी से कर सकते हैं देखिए यह मैंने एक केंडी ली है घर में मिल जाती है यदि नहीं है तो आप सोब से ला सकते हैं तो इसका हमें इस तरह से मौम निकाल लेना है इसके धागे को हमें अलग कर देना है तरह से यह मैंने मौम निकाल लिया है और इसके धागे को अलग कर दिया है अब इसमें हम डालने के लिए सर्सो का तेल लेंगे बन फोर्थ शम्मच इसमें हल्दी एड़ करनी है हल्दी एंटिसेप्टिक होती है और घाप को भढ़ने में हेल्प करती है इसको हमें किसी पैन में कर लेना है पैन को मैंने गैस पर रख दिया है गैस ओन करती है मॉम पिगल चुका है अब मैं फ्लेम को बंद किये देती हूं और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे देखिए इस तरह से ठंडा हो चुका है तो अब हमें इसको किसी खाली डब्बी में कर लेना है पाच मिनट बाद इसमें देखिए इस तरह से जम चुका है देखिए मैं आपको दिखा रहें कितना सोफ्ट है यह अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे लगाना है सबसे पहले हमें पैरों को अच्छे से धो लेना है और रात को हमें सोने से पहले लगाना है इसको तो जब हम पैरों को अच्छे से धो लेंगे तो उसके बाद हमें इसको लगाना है इस तरह से हमें पेरों पर रब कर देना है एड़ी पर उसके बाद आपको कोई पुराने मोजे और्ड सोक्स पहन लेने हैं ताकि इसमें धूल मिट्टी नहीं भरे, डस्ट नहीं जाए इस तरह से आपकी एड़िया बहुत ही सोफ्ट और चिकनी हो जाएंगी आपको मेरा वीडियो पसंद आया आप लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे थैंक्यू